नमस्कार, एस्ट्रो इनसाइट्स विद ऋचा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं ऋचा शुक्ला। मैं आपके साथ ज्योतिष के वीडियोस तो शेयर करती ही हूं, साथ ही साथ कभी-कभी आपको उपाय के तौर पर कुछ हमारे ऋषि मुनियों के द्वारा बताए गए स्तोत्र जो होते हैं उनके विषय में भी गाहे बगाहे आपसे चर्चा करती रहती हूँ। मैंने विष्णु सहस्त्र नाम पर एक वीडियो बनाया था, राम रक्षा स्तोत्र पर, हनुमान चालीसा या सप्तश्लोकी दुर्गा, इस तरह के वीडियोस मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ कि जब आपके जीवन में कठिनाइयाँ आती हैं, परेशानी आती हैं, तो किस तरह से ये जो स्तोत्र होते हैं, ये जो कवच होते हैं, ये हमारे आसपास एक सुरक्षा का घेरा बना देते हैं और हमारे जीवन में होने वाली कठिनाइयाँ और परेशानियों को मिनिमाइज कर देते हैं, कम कर देते हैं। देखिए, कोई भी किसी भी जीवन में कष्ट ना हो ऐसा तो हो नहीं सकता। ईश्वर की प्रार्थना का केवल ये मतलब होता है कि आपको उस कष्ट को सहने की बेहतर ऊर्जा मिलती है। आपको लगता है कि आपके साथ कोई शक्ति खड़ी है जो आपको उस कष्ट को सहने में आपकी मदद करेगी। या अगर आप कोई कंपटीशन दे रहे हैं, अगर आप कोई चुनाव लड़ रहे हैं, किसी भी तरह की एक बैटल में अगर आप इन्वॉल्व हैं, तो आपको ये जो कवच होते हैं, जो स्तोत्र होते हैं, ये आपको ताकत देते हैं, बल देते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं। इसी श्रृंखला में आज बात होगी आदित्य हृदय स्तोत्रम। आदित्य हृदय स्तोत्र जो है वो सूर्य की स्तुति है। भगवान सूर्य, दिवाकर, आदित्य, इनकी स्तुति है, यानी कि सूर्य की आराधना है। जो भी ये स्तोत्र होते हैं इनमें क्या है कि बेसिकली आप उस ईश्वर की, उस ईश की, उस शक्ति के पुंज की आराधना करते हैं, उनकी महिमा का बखान करते हैं, जिससे कि वो आपके ऊपर प्रसन्न होकर आपकी मदद करते हैं। तो इस तरह से जो आदित्य हृदय स्तोत्र है ये भगवान सूर्य या दिवाकर, आदित्य, जो भी आप कहें, उनकी स्तुति है। कहाँ और कैसे लिखी गई, क्या हुआ, ये आपको वाल्मीकि रामायण के युद्ध कांड में मिलेगी।
ये जो स्तुति है ये रामायण के, वाल्मीकि रामायण के युद्ध कांड में मिलेगी। ये कब का प्रसंग है? जब भगवान श्री राम और रावण का युद्ध हो रहा था और रावण को परास्त करना श्री हरि विष्णु के अवतार राम के लिए भी आसान नहीं हो रहा था, क्योंकि उसके पास अपनी साधना का बहुत बल था और उसके नाभि में अमृत था। तो श्री हरि विष्णु के अवतार श्री राम स्वयं युद्ध के लिए आए, लेकिन उनको रावण को परास्त करना कठिन हो रहा था। देवताओं में चिंता होने लगी कि अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा, अगर रावण परास्त न हुआ तो। तो सारे देवताओं ने अगस्त्य ऋषि से ये प्रार्थना की कि भाई आप कुछ रास्ता बताइए। तो अगस्त्य ऋषि ने सूर्य की ये जो स्तुति है ये श्री राम से करने को कहा कि आप इस स्तुति को करें तो आप इस भयंकर समर को, इस भयंकर युद्ध को जीत सकते हैं। ये कथा बताने का मतलब आपसे के साथ क्या है कि आदित्य हृदय स्तोत्र किस तरह काम करता है। अगर आप अपने जीवन की कोई भी लड़ाई लड़ रहे हैं, चाहे वो युद्ध है, चाहे वो कंपटीशन है, चाहे वो बीमारी है, चाहे आपको लगता है कि आप अपने अंतर्द्वंद यानी आप अपने अंतर मन की ही लड़ाई क्यों नहीं लड़ रहे हैं, आपको कोई रास्ता नहीं दिख रहा है, आप क्रॉस रोड्स पर खड़े हुए हैं, आपको लगता है कि अब जीवन में समझ ही नहीं आ रहा कहाँ जाना है, तो चाहे आपकी खुद से खुद की लड़ाई हो, चाहे आप बाहर कोई बैटल लड़ रहे हो, अगर आप पॉलिटिक्स में है, चुनाव लड़ना चाहते हैं, किसी को परास्त करना होगा ना, और आपका प्रतिद्वंदी रावण जैसा महान शक्तिशाली भी हो सकता है, तो अगर आप आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करते हैं, आपकी ग्रह दशा भी अच्छी चल रही होनी चाहिए, ये मैं ज्योतिषी हूँ तो अवश्य कहूँगी, लेकिन इस पाठ को करने से आपका वो युद्ध आसान हो जाता है। ये पाठ बच्चों को, जो पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं, उनको अवश्य सिखाना चाहिए। एक तो सूर्य आत्मा है, जब सूर्य की वंदना होती है तो आपके अंदर आत्मिक बल तो आता ही आता है। बच्चों को ये बहुत ज़रूरी है, खास करके आजकल की पीढ़ी को, जहां पर बच्चे जो हैं वो बहुत जल्दी आत्मबल खो देते हैं क्योंकि वर्चुअल वर्ल्ड में ज़्यादा रह रहे हैं।
जरूरी है, बहुत ज़रूरी है कि किसी एक सुप्रीम पावर, किसी एक सुप्रीम एनर्जी के साथ वो एसोसिएटेड हो। तो आदित्य हृदय स्तोत्र युवाओं के लिए, बच्चों के लिए जो शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, जो एग्ज़ाम दे रहे हैं, आप आईएएस का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो भी आप ये कर सकते हैं। आप नॉर्मल एंट्रेंस एग्ज़ाम दे रहे हैं, आप रोज अगर इसका पाठ करते हैं तो आपके लिए आसान हो जाते हैं रास्ते, वो जो कंपटीशन है वो आपको थोड़ा सरल लगने लगता है। तो ये जो स्तुति है, इसमें एक श्लोक मैं आपको मतलब पढ़कर बता दूंगी। टोटल इसमें इकतीस, थर्टी वन श्लोक हैं, बहुत बड़ा भी नहीं है। अगर आप एक बार सीख जाएंगे तो 10 मिनट भी मुश्किल से लगता है, 10 या 12 मिनट का जाप है ये, पर है बहुत पावरफुल। आपकी अगर सिंह राशि है, अगर आपके लिए सूर्य जो है वो कारक ग्रह है, अगर आपका नंबर एक है न्यूमरोलॉजी में, यानी आपके जन्म का नंबर एक है, सिंह राशि है, सिंह लग्न है, या आपकी कुंडली में सूर्य कमजोर स्थिति में है, ये तो आप वंदना दोनों स्थिति में कर सकते हैं। उच्च के सूर्य हों तो भी और नीच के सूर्य हों तो भी। उच्च के सूर्य होंगे तो थोड़ी सी ह्यूमिलिटी आ जाएगी आपके अंदर, और अगर नीच के होंगे तो आपके अंदर थोड़ी शक्ति आ जाएगी। एक ही श्लोक आपको पढ़कर बता देती हूँ। आदित्य हृदयम पुण्यम सर्वशत्रु विनाशनम, आदित्य हृदयम पुण्यम सर्वशत्रु विनाशनम जयावहम जपम नित्यम अक्षयम परमम शिवम। एक बार फिर से पढ़ूंगी। आदित्य हृदय हृदयम पुण्यम सर्वशत्रु विनाशनम जयावहम जपम नित्यम अक्षयम परमम शिवम। अगर आप इस स्तोत्र का मतलब है इसका कि अगर आप इस स्तोत्र के पाठ का पुण्य रोज लेते हैं, इसका मतलब अगर आप रोज पढ़ते हैं तो आपकी हर जगह जय होती है, विजय होती है, और आपकी जो विजय है वो अक्षय होती है, मतलब आपको सदैव आप विजयी होते हैं। बहुत अच्छे इस इकतीस श्लोक हैं, आपको पाठ इसका करना चाहिए और कब कब करना चाहिए ये मैंने आपको बता ही दिया इसमें। सो, ये पाठ एक बहुत बहुत शक्तिशाली पाठ है, क्योंकि सूर्य से ही जीवन है। ये मैं अपने शायद ऑलमोस्ट हर वीडियो में कहती हूँ, क्योंकि ज्योतिष में तो सूर्य राजा है। सूर्य से वनस्पतियां हैं, सूर्य से आपका आत्मिक बल है, सूर्य से आपके पिता है, सूर्य से आपका सोशल स्टेटस है।
सूर्य से प्रसिद्धि है, सूर्य से फेम है, सूर्य से ही सब चमक है आपकी जिंदगी में, ऊर्जा है। आपके अंदर जितना भी सत्व गुण होता है सूर्य से होता है। तो अगर आपको लगता है आपके अंदर ऊर्जा नहीं है, आप हमेशा थका महसूस करते हैं, आपके अंदर काम करने का उत्साह नहीं, बहुत जल्दी हताश हो जाते हैं, डिसअपॉइंट होने लगते हैं बहुत जल्दी, तो भी आपको इस स्तोत्र का पाठ करना चाहिए, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। जय श्री राम। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो आप उनको अपने मित्रों के साथ शेयर करें। कोई किसी परेशानी से गुजर रहा है तो उसके साथ ये वीडियो शेयर करें, उनको भी आदित्य हृदय पढ़, पढ़ने के लिए कहें। ऐसा करने से आपका भी पुण्य होता है। अगर आप किसी भी कठिनाई में पड़े व्यक्ति को कोई राह दिखाते हैं तो आप एक पुण्य के भागीदार होते हैं। सभी लोगों को ये करते रहना चाहिए। धन्यवाद।